इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं paradeep phosphate IPO के रिव्यू की कि इसको आपको सब्सक्राइब करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, क्या इसके GMP चल रहा है और मार्केट के जो एक्सपर्ट है उनका क्या रिव्यू है। तो देखिए इशू प्राइस जो है सत्रह तारीख से यहाँ पे ओपन हो चुका है। अभी तक मैं एक बजे तक की बात करूँ, आप देख सकते हैं स्क्रीन के सामने पॉइंट वन नाइन से यहाँ पे सब्सक्राइब हो चुका है। रिटेल जो कैटेगरी है पॉइंट थ्री एट यानी कि फोर्टी परसेंट यहाँ पे सब्सक्राइब हो चुका है। अभी भी यहाँ पे जो है साठ परसेंट बचा हुआ है। बाकी यहाँ पे जो नॉन इन्वेस्टर है उन्होंने किसी ने भी इंटरेस्ट नहीं दिखाया है। जो क्यू आई बी से उन्होंने भी ज़्यादा अभी तक इंटरेस्ट नहीं दिखाया है। तो आपका इस बात करते ही कंपनी का बिजनेस क्या है, तो देखिए नॉन यूरिया फर्टिलाइजर जो है कंपनी यहाँ पे प्रोडक्ट्स वगैरह बनाती है। चलो गाइस अगर मैं GMP की बात करूँ तो यहाँ पे पारादीप फॉस्फेट के ऊपर कोई भी ट्रेड नहीं हो रहा है, यानी कि इसका कोई भी GMP वगैरह नहीं चल रहा है। कल डेफिनेटली यहाँ पे तीन रुपये का GMP दिखा रहा था, लेकिन अभी ऐसी कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है सेकेंडरी मार्केट के अंदर जिससे कि हम लोग वेरीफाई कर सके। इसके अलावा गाइस जो मेंबर्स होते हैं, जो एनएसई एक्सपर्ट होते हैं, उनका भी ओपिनियन पोल ये रहा है कि एटीन परसेंट लोग कह रहे हैं कि आपको सब्सक्राइब करना चाहिए, पाँच परसेंट जो लोग हैं वो उसको अवॉइड करने के लिए कह रहे हैं। सब्सक्राइब में भी गाइस लोग ये कह रहे हैं कि यहाँ पे आपको लॉन्ग टर्म के लिए इसको जो है होल्ड करना चाहिए। अगर आप सिर्फ लिस्टिंग गेन के ऊपर फोकस कर रहे हैं तो आप एलआईसी की यहाँ पे हालत देख सकते हैं। आज एलआईसी जो है डिस्काउंट प्राइसिंग के ऊपर यहाँ पे इशू हुआ है। तो अभी जो मार्केट चल रहा है उसके अकॉर्डिंग मुझे नहीं लगता है ये वाला जो आईपीओ जो आपको लिस्टिंग गेन दे पाएगा। तो अगर आपका लॉन्ग टर्म विजन है कोई भी नॉन यूरिया फर्टिलाइजर कंपनी के अंदर, then definitely आप इस कंपनी को यहाँ पे कंसिडर कर सकते हैं, क्योंकि जो पीपीएल है वो one of the second largest non urea fertilizer manufacture है कंट्री के अंदर। इसके अलावा जो अनिल सिंघवी है जी बिजनेस की न्यूज़ एंकर, उनका भी ये रिव्यू है कि लंबी अवधि के लिए आपको पैसा लगाना चाहिए। अगर आप केवल लिस्टिंग गेन के लिए सोच रहे हैं तो डेफिनेटली आपको यहाँ पे कोई भी प्रॉफिट नहीं होगा। ये वाला जो स्टॉक है केवल आपको लॉन्ग टर्म के अंदर ही बेनिफिट दे सकता है, शॉर्ट टर्म में आपको कोई भी बेनिफिट नहीं मिलने वाला। तो गाइस ये था शॉर्ट एंड ऑनेस्ट रिव्यू सभी मार्केट एक्सपर्ट का। So guys hope you like this video, please subscribe our channel. अगर आप लोग के कोई भी डाउट्स है कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताइए। Thank you guys, thank you.